मुंबई हिंदुस्तान का दिल, और हिंदुस्तान के इस दिल ने आज तक कई बार सहे। इसकी शुरुआत हुई थी 1993 सीरियल बम ब्लास्ट से, फिर 2002 बस ब्लास्ट, 2006 ट्रेन ब्लास्ट और 2008 ताज 26/11। मगर मुंबई पर उनका सबसे बड़ा वार अब भी होना बाकी था।
कब रिलीज होगी akshay kumar की sooryavanshi, किस दिन, इस बात का पता चलने वाला है। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं bollygrad studioz, मैं हूं सोनिका जाल। sooryavanshi की रिलीज डेट को लेकर अभी भी फैंस में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है। हालांकि तय माना जा रहा है कि फिल्म 2 अप्रैल 2021 को रिलीज़ हो जाएगी। दूसरी तरफ फैंस लगातार सोशल मीडिया पर फिल्म को होली पर रिलीज़ करने की मांग कर रहे हैं। अब सारे रहस्यों से पर्दा उठ जाने वाला है दोस्तों, और डेट है 9 फरवरी। जी हाँ, 9 फरवरी को sooryavanshi का रिलीज डेट का जो official अनाउंसमेंट है वो की जाएगी फिल्म की एक ज़बरदस्त झलक के साथ। अब दोस्तों, ये जो झलक है वो नया प्रोमो होगा या फिर नया ट्रेलर होगा, फिलहाल इस बारे में कयास लगाए जा रहे हैं। वहीं फैंस चाहते हैं कि अब तो akshay kumar और katrina kaif के टिप टिप बरसा पानी की एक झलक मिल ही जाए। जो भी है वो 9 फरवरी को पता चलने वाला है। akshay kumar का जो लकी डेट है, लकी नंबर है, उसे भी 9 माना जाता है, इसीलिए 9 तारीख को वो कुछ धमाका करने वाले हैं। ऐसे में फैंस को बस कुछ ही दिन का इंतज़ार करना है sooryavanshi की ग्रैंड अनाउंसमेंट के लिए। रोहित शेट्टी की पूरी टीम इस अनाउंसमेंट की तैयारियों में जुट चुकी है। sooryavanshi विशुद्ध मसाला फिल्म है, ऐसे में इस फिल्म से ब्लॉकबस्टर से कम कुछ उम्मीदें नहीं की जा सकती। वैसे भी रोहित शेट्टी कभी अपने दर्शकों को नाराज़ नहीं करते हैं। इस फिल्म के बॉक्स ऑफिस से थिएटर मालिकों के साथ बॉलीवुड को भी काफ़ी फ़ायदा होने वाला है। sooryavanshi थिएटर तक अपने दर्शकों को खींच ही लाएगी। वहीं दोस्तों, इस फिल्म का इंतजार फैंस 2018 से कर रहे हैं, जब उन्होंने ranveer singh की सिम्बा में akshay kumar की झलक देखी थी। रोहित शेट्टी ने अपने नए हीरो वीर प्रताप sooryavanshi को दर्शकों से तभी मिलवा दिया था और akshay kumar इस समय बॉक्स ऑफिस किंग भी है। रोहित शेट्टी का कोई भी सट्टा आज तक बॉक्स ऑफिस पर फेल नहीं हुआ है। ऐसे में ये दोनों पर्दे पर धमाका करेंगे ये तो तय है, पर ये धमाका कितने करोड़ का होगा बस इसकी गिनती करनी बाकी है। हाल ही में सिनेमाघरों में रिलीज हुई तमिल फिल्म मास्टर की ताबड़तोड़ कमाई के साथ थोड़ी सी राहत मिली है मेकर्स को। फिल्म ने 50% ऑक्यूपेंसी पर भी अच्छा खासा प्रदर्शन किया, लोगों की जमकर तारीफें बटोरी और साथ ही अच्छी खासी कमाई पैच और साथ ही अच्छी खासी कमाई भी की। ऐसे में तसल्ली मिल चुकी है कि दर्शक सिनेमा घरों को लौट रहे हैं। इस फिल्म में रोहित शेट्टी के कॉप यूनिवर्स की एक झलक देखी जाएगी। आगे चलकर सिम्बा, सिंघम, sooryavanshi एक साथ बड़े पर्दे पर आएंगे और एक मिशन के साथ आएंगे। दर्शक अभी से ये कयास लगा रहे हैं कि जो ये फिल्म है 3 का तिगड़ा धमाकेदार होगा, यानी कि इसमें आपको सिंघम भी नजर आएंगे, सिम्बा भी नजर आएंगे और akshay kumar तो है ही। akshay kumar के साथ ranveer singh भी बॉक्स ऑफिस स्टार हैं, आपको पता ही है। वहीं ajay devgn तो 2020 में तानाजी के साथ बॉक्स ऑफिस में सबसे बड़े ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई थी और सबसे बड़े स्टार 2020 के हैं। ऐसे में इस तिकड़ी का साथ में बॉक्स ऑफिस रिकॉर्ड काफ़ी दिलचस्प होने की संभावनाएं हैं। फिल्म की ओपनिंग रिकॉर्ड तोड़ देगी फिल्म और साथ ही फिल्म मार्च 2020 में रिलीज़ होने वाली थी, लेकिन कोविड के चलते नहीं हो पाई। और जिस तरह से बज़ इस फिल्म के लिए दिख रहा है तो ये 500 करोड़ का आंकड़ा आसानी से पार कर लेगी। तो अब फैंस को sooryavanshi के नए ट्रेलर प्रोमो का इंतज़ार है दोस्तों। आखिरकार फिल्म की आधिकारिक घोषणा हो जाए तभी तो काउंटडाउन शुरू होगा। तो 9 का इंतज़ार करते हैं, देखते हैं कौन सी बड़ी अपडेट सामने आती है sooryavanshi से जुड़ी हुई। आपको कितना इंतज़ार है sooryavanshi का, हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और इसी तरह के दूसरे बॉलीवुड अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल bollygrad studioz को।